आप लोग अखिल भारतीय प्रशासनिक सेवाओं में जो भर्तियाँ होती रहती हैं उसके लिए यूपीएससी के बारे में सुनते होंगे, Union Public Service Commission के बारे में सुनते होंगे। और जो आपके राज्य स्तर पर प्रशासनिक सेवाओं में जो भर्तियाँ होती हैं उनके उसके लिए आपके राज्य में स्टेट पीसीएस होता है, State Public Service Commission होता है। दोनों आपकी संवैधानिक संस्थाएँ हैं। तो आज हम लोग इसके बारे में एक विस्तार से चर्चा कर लेंगे। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं, खासकर अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, ias की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप लोग स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो इस टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और मैं आप लोगों से बार-बार कहता हूं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी करते हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के जरूर देखिएगा। आप लोगों की समझ में आएगा कि कहां से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अब आप लोग ias की तैयारी कर रहे हैं तो इसके भी पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए। और ias का जो एग्जाम करवाता है उस संस्था के बारे में मुझे लगता है कि आप लोगों के पास एक सामान्य जानकारी होनी जरूर चाहिए। ias सिविल सर्विस आप देखते हैं कि आपका सेंट्रल लेवल पर होता है, पूरे देश भर में होता है। फिर आप लोग राज्य में जाते हैं, यूपी में जाते हैं तो यूपी पीसीएस का एग्जाम होता है, एमपी में mppsc का होता है, बिहार में bpsc का होता है, उत्तराखंड में उत्तराखंड पीसीएस, छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ पीसीएस, राजस्थान में राजस्थान पीसीएस होता है। तो इन्हीं सब की बात हो रही है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद अगर आप लोग 312 को पढ़ें तो इसके अनुसार संसद को संघ और राज्य, संघ और राज्यों के लिए एक या एक से अधिक अखिल भारतीय सेवाएँ, एक अखिल भारतीय न्यायिक सेवा सहित बनाने का अधिकार प्राप्त है। और इन सभी अखिल भारतीय सेवाओं में भर्ती संघ लोक सेवा आयोग यानी कि Union Public Service Commission द्वारा की जाती है। और राज्य स्तर पर आप देखें तो प्रशासनिक सेवाओं हेतु राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा भर्ती की जाती है। संघ लोक सेवा आयोग भारत में केंद्रीय भर्ती एजेंसी है। क्या है? केंद्रीय भर्ती एजेंसी है। अगर आप लोग संविधान का भाग चौदह पढ़ें, कितना? भाग चौदह पढ़ें, तो इसमें अनुच्छेद 315 से लेकर अनुच्छेद 323 के तहत संघ लोक सेवा आयोग की संरचना, उसके सदस्यों की नियुक्ति, निष्कासन तथा संघ लोक सेवा आयोग की शक्तियों और कार्यों से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को संविधान का भाग चौदह याद रखना है और अनुच्छेद 315 से लेकर 323 के में आप लोगों को यूपीएससी से संबंधित देखने को मिलेगा प्रावधान। यह एक स्वतंत्र संवैधानिक निकाय है। संवैधानिक निकाय कहने का मतलब होता है कि संविधान के किसी अनुच्छेद में उस संस्था के बारे में बात की गई है, उस संस्था की स्थापना की बात की गई है।
केंद्र में यूपीएससी के समानांतर राज्य इस राज्य में राज्य लोक सेवा आयोग यानी कि स्टेट पीसीएस काम करता है। और संविधान के अनुच्छेद 14 में अनुच्छेद 315 से लेकर अनुच्छेद 323 के तहत स्टेट पीसीएस की संरचना, उसके सदस्यों की नियुक्ति, निष्कासन और स्टेट पीसीएस की शक्तियों और कार्यों के बारे में प्रावधान किया गया है। यानी कि आप देखिए कि भाग 14 में ही अनुच्छेद 315 से 323 में ही आपके स्टेट के पीसीएस यानी कि राज्य लोक सेवा आयोग की बात की गई है। ठीक है, अगर हम लोग इनके संवैधानिक प्रावधान की बात करें तो इन अनुच्छेदों को आप लोग जरूर रट लीजिएगा। ठीक है, कंठस्थ याद होना चाहिए, डायरेक्ट ही क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। तो अनुच्छेद 315 क्या कहता है? ये कहता है कि संघ और भारत के राज्यों हेतु लोक सेवा आयोग का गठन की बात की गई है, पब्लिक सर्विस कमीशन की, यूपीएससी और स्टेट पीसीएस की गठन की बात किसमें की गई है? 315 में। अनुच्छेद 316 क्या कहता है? ये कहता है कि यूपीएससी के साथ साथ स्टेट पीसीएस के सदस्यों की नियुक्ति और कार्यकाल की बात की गई है। अनुच्छेद 316 में सदस्यों की नियुक्ति और उनका कार्यकाल जो होगा उसकी बात की गई है, वो चाहे यूपीएससी के हों फिर स्टेट पीसीएस को हो। अनुच्छेद 317 क्या कहता है? यूपीएससी या फिर स्टेट पीसीएस दोनों के सदस्यों को हटाना और निलंबित करने की बात की गई है। किसमें? अनुच्छेद 317 में। अनुच्छेद 318 क्या कहता है? यह कहता है कि आयोग के सदस्यों और कर्मचारियों की सेवा की शर्तों हेतु नियम बनाने की शक्ति की बात की गई है। अनुच्छेद 319 क्या कहता है? यह कहता है कि आयोग के सदस्यों द्वारा सदस्य न रहने पर पद धारण करने की का प्रतिषेध की बात की गई है। अनुच्छेद 320 क्या कहता है? लोक सेवा आयोगों के कार्यों के वर्णन की बात की गई है। अनुच्छेद 321 क्या कहता है? लोक सेवा आयोग के कार्यों का विस्तार करने की शक्ति की बात की गई है। अनुच्छेद 322 में क्या कहता है? लोक सेवा आयोग के व्यय पैसे के खर्च की बात की गई है। अनुच्छेद 323 क्या कहता है? लोक सेवा आयोगों की रिपोर्ट की बात की गई है। फिर से आप लोग एक बार अनुच्छेद आर्टिकल देख लीजिए। गठन की बात किस, किसमें की गई है? 315 में। सदस्यों की नियुक्ति और कार्यकाल की बात किसमें की गई है? 16 में, अनुच्छेद 316 में। अब आप देखिए सदस्यों की नियुक्ति हो गई, उनके कार्यकाल की बात होगी, तो सदस्यों को हटाना है या निलंबित करना है तो ये किसमें कहा गया है? 317 में। अगर आप देखिए आयोग के सदस्यों और कर्मचारियों की सेवा की शर्तों हेतु नियम किसमें बनाने की शक्ति है, ये आप देखें 318 में कहा गया है। आयोग के सदस्यों द्वारा सदस्य न रहने पर पद धारण करने का प्रतिषेध, यानी कि उन्होंने पद धारण कर लिया है तो आगे कोई पद वो धारण कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, उसकी बात किसमें की गई है? 319 में। 320 क्या कहता है? लोक सेवा आयोगों के कार्यों के वर्णन की बात की गई है, कौन कौन से कार्य होंगे। अब किसी संस्था की स्थापना की जा रही तो उसका कोई तो उद्देश्य होगा, तो एक इसमें कहा गया 320 में।
और अनुच्छेद 321 क्या कहता है? लोक सेवा आयोगों के कार्यों का विस्तार करने की शक्ति की बात की गई है 321 में। अनुच्छेद 322 क्या कहता है? लोक सेवा आयोगों के खर्चे की बात करता है, व्यय की बात करता है 322। और 323 कहता है लोक सेवा आयोग की रिपोर्ट की बात करता है, ठीक है, 323। अगर हम लोग संघ लोक सेवा आयोग की बात करें, इसमें सदस्यों की नियुक्ति की बात करें, तो यूपीएससी के अध्यक्ष, यूपीएससी के चेयरमैन यानी कि अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अब हो सकता है कि डायरेक्ट ही आपसे क्वेश्चंस पूछ ले, क्या पूछ ले? डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ ले कि भाई बताइए आप यूपीएससी के चेयरमैन यानी कि अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? आपसे कहेगा, क्या कहेगा? आपसे कह देगा राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सुप्रीम कोर्ट या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या लगाओगे आप लोग? तो आप लोग लगा दोगे क्या? राष्ट्रपति लगा दोगे। यूपीएससी की स्थापना 1 अक्टूबर 1926 में हुई थी, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। इनसे भी क्वेश्चंस कई बार क्या होते हैं पूछ लेता है आपसे। और इसके पहले अध्यक्ष की अगर आप लोगों से पूछे कि पहले अध्यक्ष कौन थे, बताइए, तो रॉस बार्कर ने संघ लोक सेवा आयोग के पहले अध्यक्ष के रूप में काम किया था 1926 में। और भारत की अगर आप पूछे तो भारत, भारत पहले भारतीय यूपीएससी के अध्यक्ष कौन थे? एच के एच के कृपलानी साहब थे। और यूपीएससी की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? रोज मिलियन मैथ्यू थी ये, ठीक है, याद रखिएगा इनके बारे में। और जिस समय आप लोग ये क्लास देख रहे हैं उस समय कौन थे, कौन है, ये आप लोग बताइएगा। अब आप देखिए नियुक्ति हो गई इनकी, इनके कार्यकाल की बात करें तो यूपीएससी का कोई भी सदस्य छह साल की अवधि के लिए या फिर आप देखेंगे पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो पद पर पद पर रहेगा। कहने का मतलब सीधा सा ये है कि छह साल की अवधि या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो। मान लीजिए आपकी नियुक्ति, आपको संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य या अध्यक्ष बनाया जाता है और आपकी उम्र है पचपन साल, कितनी? पचपन साल। आप छह साल का कार्यकाल पूरा करेंगे, कितनी हो जाएगी? इकसठ साल हो जाएगी आपकी। तो आप लोग तो पूरा कार्यकाल पूरा कर लेंगे, लेकिन मान लीजिए किसी की नियुक्ति बासठ साल की उम्र में हो जाती है। अब आप देखेंगे बासठ, तीन साल बाद ही आप देखेंगे उसका क्या हो जाएगा, पैंसठ साल का हो जाएगा। तो जब उसकी उम्र पैंसठ साल हो जाएगी तो उसे पद छोड़ना होगा, ठीक है, दो जो भी दोनों में से जो भी पहले हो। अगर हम बात करें पुनर्नियुक्ति की, क्या वो एक बार पद पर आ चुके हैं तो क्या वो दोबारा पद पर आ सकते हैं? कोई भी व्यक्ति जो एक बार लोक सेवा आयोग के सदस्यों के रूप में पद धारण कर चुका है, यानी कि लोकसभा यानी कि लोक सेवा आयोग का सदस्य बन चुका है, तो अपने कार्यकाल में वो पुनर्नियुक्ति का पात्र नहीं होगा, दोबारा वो नियुक्त नहीं हो पाएगा, ये आप लोग याद रखिएगा। इनकी अगर हम लोग त्यागपत्र की बात करें तो संघ लोक सेवा आयोग का कोई भी सदस्य भारत के राष्ट्रपति को लिखित त्यागपत्र देकर अपने पद से इस्तीफा दे सकता है। अगर आप देखिए आपको नहीं रहना है सदस्य के रूप में, अध्यक्ष के रूप में, तो आप राष्ट्रपति साहब को अपना त्यागपत्र लेकर इस्तीफा दे सकते हैं, ठीक है। सदस्यों के निष्कासन निलंबन की, यानी कि अगर आप सोचिए कोई सदस्य गलत है, उसका व्यवहार गलत है, या आप देखिए कदाचार नहीं है, या आप देखते हैं कि उसका कोई भ्रष्टाचार कर रहा है, तो उसे हटाने की व्यवस्था भी तो होना चाहिए, निष्कासन की व्यवस्था तो होना चाहिए। तो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या किसी अन्य सदस्य को भारत के राष्ट्रपति के आदेश से ही उसके पद से हटाया जाएगा। किसके? राष्ट्रपति के आदेश से। और राष्ट्रपति अध्यक्ष या किसी अन्य सदस्य को उसके कार्यकाल पूर्ण होने से पूर्व भी निलंबित कर सकता है, और जिसके संबंध में सर्वोच्च न्यायालय का संदर्भ दिया गया है। इनके पदच्युत की बात की बात करें तो यूपीएससी के अध्यक्ष या किसी अन्य सदस्य को हटाया जा सकता है यदि वह दिवालिया घोषित हो, घोषित किया गया हो, पागल हो, पागलों का क्या काम है। अपने कार्यकाल के दौरान कार्यालय के कर्तव्यों के बाहर किसी भी भुगतान वाले रोजगार में संलग्न हो होता हो, राष्ट्रपति की राय में मानसिक या शरीर की दुर्बलता के कारण पद पर बहने, बने रहने के लिए आयोग हो, तब इसे पद से हटाया जाएगा। सेवा की शर्तों को विनियमित करने की बात करें तो यूपीएससी के मामले में भारत के राष्ट्रपति की शक्ति आयोग के सदस्यों की संख्या और उनकी सेवा की शर्तें निर्धारित करता है। कौन? राष्ट्रपति। आयोग के कर्मचारियों की संख्या उनकी सेवा शर्तों के संबंध में प्रावधान करता है। शक्तियों पर प्रतिबंध की बात करें तो यूपीएससी के सदस्यों की सेवा शर्तों में नियुक्ति के बाद किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं किया जाएगा। यानी कि एक बार आपकी नियुक्ति हो चुकी है तो आपके कार्यकाल के दौरान कुछ भी संशोधन नहीं किया जाएगा। कार्यों के विस्तार करने की शक्ति की अगर हम लोग बात करें तो आप देखें किसी राज्य का विधानमंडल संघ लोक सेवा आयोग या स्टेट पीसीएस द्वारा संघ या फिर राज्य की सेवाओं के संबंध में और कानून अथवा किसी सार्वजनिक संस्था द्वारा गठित किसी भी स्थानीय प्राधिकरण या अन्य निकाय कॉरपोरेट की सेवाओं के संबंध में अतिरिक्त कार्यों के अभ्यास के हेतु प्रावधान कर सकता है, ठीक है। और व्यय की बात करें, खर्चे की, तो आयोग के सदस्यों या कर्मचारियों के वेतन भत्ते, पेंशन सहित यूपीएससी का खर्च भारत की संचित निधि से लिया जाएगा। किससे? भारत की संचित निधि से लिया जाएगा। ये रिपोर्ट प्रस्तुत कहां करेगा? तो यूपीएससी भारत के राष्ट्रपति को आयोग द्वारा द्वारा किए गए कार्यों की एक वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करता है राष्ट्रपति को, और जिन मामलों में आयोग की सलाह स्वीकार नहीं की गई हो उन मामलों के संदर्भ में राष्ट्रपति को ज्ञापन प्रस्तुत करना होता है। अस्वीकृति के कार्डों को राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत करने से पूर्व संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष प्रस्तुत करना होगा। संसद यानी कि आप देखिए लोकसभा और विधानसभा की बात हो रही है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। ये आप देखिए संघ लोक सेवा आयोग की बात होगी। अब आप आ जाइए राज्य लोक सेवा आयोग के बारे में, स्टेट पीसीएस के बारे में। तो सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है आपके राज्य में जो पीसीएस होता है? स्टेट पीसीएस के अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की नियुक्ति संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाएगी। यूपीएससी के संदर्भ में आप देखते हैं कि राष्ट्रपति कर रहा है और राज्य के संबंध में आपका राज्यपाल कर रहा है। ऐसा देखा जाता है जिस तरह से केंद्र स्तर पर आपको राज्य राष्ट्रपति देखने को मिलता है, उसी तरह से आप लोग राज्य में राज्यपाल देखते हैं। अगर हम लोग स्टेट पीसीएस के कार्यकाल की बात करें सदस्यों की, तो छह साल की अवधि के लिए या फिर बासठ वर्ष की आयु, जो भी पहले पद पर रहते हैं। यानी कि सीधा सा कहने का मतलब ये है इनका, क्या कहने का मतलब है, वहां छह साल पैंसठ वर्ष की आयु रखी गई है, यहां छह साल बासठ वर्ष की आयु रखी गई है। राज्य के संदर्भ में बासठ रखी गई है, ये याद रखिएगा। पुनर्नियुक्ति की बात करें तो कोई भी व्यक्ति जिसने एक बार लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में पद धारण किया है वो पुनर्नियुक्ति का पात्र नहीं होगा। त्यागपत्र की बात करें तो राज्य लोक सेवा आयोग का कोई भी सदस्य राज्य के राज्यपाल को लिखित में अपना इस्तीफा दे सकता है। यहां राज्यपाल की बात हो रही है। सदस्यों के निष्कासन या निलंबन की बात करें तो आप देखिए स्टेट पीसीएस के अध्यक्ष या किसी अन्य सदस्य को भारत के राष्ट्रपति के आदेश द्वारा ये उनके कार्य, कार्यालय से हटाया जाएगा। वहां भी आप देखिए राष्ट्रपति को हटाने की शक्ति है, यहां भी राष्ट्रपति को हटाने की शक्ति है। नियुक्त करने की शक्ति किसके पास है? राज्यपाल के पास, लेकिन हटाने की शक्ति राष्ट्रपति के पास है। राज्य का राज्यपाल अध्यक्ष या फिर किसी अन्य सदस्य को उसके कार्यालय से निलंबित कर सकता है जिसके संबंध में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निर्देश दिया गया हो। और सदस्यों को हटाने की शर्तें यूपीएससी के सदस्यों के हटाने के समान ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। सेवा शर्तों की बात करें विनियमन की, तो आप देखेंगे कि स्टेट पीसीएस के पीएससी के मामले में राज्यों के राज्यपाल वही कर्तव्यों का पालन करते हैं जो यूपीएससी के मामले में भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। और शक्ति पर प्रतिबंध की बात करें तो स्टेट पीसीएस के सदस्यों की सेवा शर्तों में उसकी नियुक्ति के बाद किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं किया जाएगा। और खर्च की बात करें तो स्टेट पीएससी के सभी खर्चे राज्य की संचित निधि पर भारित होते हैं। और स्टेट पीसी पीएससी अपने कार्य की वार्षिक रिपोर्ट राज्य के राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत करता है। और जिन मामलों में आयोग की सलाह मान्य नहीं होती उन मामलों से संबंधित ज्ञापन राज्यपाल को प्रस्तुत करना होगा। और अस्वीकृति के कारणों को आप देखते हैं पहले राज्य विधानमंडल के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। से, सेवा अवधि समाप्त होने पर पुनः नियुक्ति की बात करें तो अध्यक्ष की अगर हम लोग बात करें तो यूपीएससी का अध्यक्ष भारत सरकार या किसी राज्य की सरकार के अधीन किसी अन्य पद पर रोजगार हेतु आपात होगा। यानी कि एक बार अगर आप यूपीएससी के अध्यक्ष बन जाते हैं तो आगे चलकर ना तो भारत सरकार ना ही किसी राज्य सरकार के अधीन किसी अन्य पद पर आप रोजगार प्राप्त नहीं कर पाएंगे। अगर हम अध्यक्ष की बात करें स्टेट पीसीएस के संदर्भ में तो स्टेट पीसीएस के अध्यक्ष यूपीएससी के अध्यक्ष या किसी अन्य सदस्य या फिर किसी अन्य स्टेट पीसीएस के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति के पात्र होंगे, लेकिन भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन किसी अन्य रोजगार के लिए पात्र नहीं होंगे। जो आप लोग देखेंगे राज्य लोक सेवा आयोग में जो अध्यक्ष होता है ये यूपीएससी का अध्यक्ष बन सकता है या यूपीएससी का सदस्य बन सकता है, या फिर आप देखिए किसी अन्य राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में उसकी नियुक्ति भी हो सकती है, लेकिन भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन किसी अन्य रोजगार में वो पात्र नहीं होगा, वहां प्राप्त रोजगार प्राप्त नहीं कर पाएगा। अन्य सदस्यों की बात करें तो यूपीएससी के यूपीएससी के सदस्य अध्यक्ष के अलावा यूपीएससी या फिर स्टेट पीसीएस के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति का पात्र होगा। सदस्य सदस्य नहीं बन सकते हैं, लेकिन अध्यक्ष तो बन सकते हैं। यूपीएससी का अध्यक्ष बन सकता है या स्टेट पीसीएस का अध्यक्ष भी बन सकते हैं यूपीएस यूपीएससी के सदस्य। उनकी आप देखते हैं एक तरह से क्या प्रमोशन कह लीजिए आप लोग, ठीक है, हो सकता है, आगे बढ़ सकते हैं। वह भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन किसी अन्य रोजगार हेतु पात्र नहीं होंगे, उन्हें चाहिए भी ना। और यूपीएससी स्टेट पीसीएस के कार्य की बात करें तो परीक्षा आयोजित कराना संघ और राज्य लोक सेवा आयोगों का कर्तव्य है कि वे क्रमशः संघ की सेवाओं और राज्य की सेवाओं में नियुक्ति हेतु परीक्षाओं का आयोजन करवाएं। जो ias का एग्जाम होता है ना आपका, इस ये जिम्मेदारी किसकी रहती है? यूपीएससी की। और जो पीसीएस का एग्जाम होता है आपके यहाँ, ये जिम्मेदारी कि, किसकी रहती है? आपके यहाँ जो राज्य लोक सेवा आयोग होता है ना, उसकी रहती है। स्टेट पीसीएस की सहायता को सहायता यूपीएससी का यह कर्तव्य होता है कि वह राज्यों को उनके अनुरोध पर किसी सेवा हेतु संयुक्त भर्ती योजना तैयार करने और संचालन करने में मदद करे और जिसके लिए विशेष योग्यता रखने वाले उम्मीदवारों की आवश्यकता होती है। और पीसीएस के, के साथ परामर्श यूपीएससी और स्टेट पीसीएस निम्नलिखित मामलों पर विचार विमर्श करती है एक दूसरे से। सिविल सेवा और सिविल पदों हेतु भर्ती के तरीकों से संबंधित सभी मामलों पर उम्मीदवारों की उपयुक्तता के आधार पर सिविल सेवाओं और पदों पर नियुक्ति करने तथा एक सेवा से दूसरी सेवा में पदोन्नति के और स्थानांतरण में भारत सरकार या किसी राज्य की सरकार के अधीन सेवारत व्यक्ति को प्रभावित करने से संबंधित सभी अनुशासनात्मक मामलों पर। और लोक सेवा आयोग का यह कर्तव्य होगा कि वह भारत के राष्ट्रपति या राज्य के राज्यपाल द्वारा उन्हें भेजे गए किसी भी मामले पर सलाह दे।
यहाँ आप देख लीजिएगा, संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग, अभी आपने देखा यूपीएससी के बारे में, फिर स्टेट पीसीएस के बारे में। ये अब आप देखिए दो राज्य चाहें, दो या दो से अधिक राज्य चाहें तो अपने यहाँ संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग का गठन भी करवा सकते हैं। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 315 के अनुसार दो या दो से अधिक राज्यों की आपसी सहमति से राज्यों के उस समूह के लिए एक लोक सेवा आयोग का गठन किया जा सकता है। वो दोनों राज्य या दो से अधिक राज्यों की देखभाल करेगा, कहने का सीधा मतलब यही। तभी संसद कानून द्वारा संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग की नियुक्ति का प्रावधान कर सकती है और इस प्रकार के संकल्प को प्रत्येक राज्य के विधानमंडल के प्रत्येक सदन द्वारा पारित किया जाना चाहिए, यानी कि सहमत होना चाहिए। अधिकारियों की नियुक्ति का बात करें तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 316 में कहा गया है कि joint state public service commission के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। वहां आप देखते हैं कि राज्यों के संदर्भ में राज्यपाल कर रहा था, लेकिन यहां क्योंकि संयुक्त है तो आप देखते हैं कि अगर एक राज्य के राज्यपाल से अगर आप देखें नियुक्ति में भागीदार हो जाए, दूसरा ना हो तो दूसरा गुस्सा हो जाएगा। तो इसलिए कहा गया कि राष्ट्रपति साहब आप ही देखिए सब मामला, ठीक है। और संयुक्त आयोग के सदस्य छह वर्ष की अवधि या बासठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो पद धारण करते हैं। आप देखते हैं कि आयु बासठ वर्ष ही रखी गई है। और इस्तीफे की बात करें तो अनुच्छेद 317 के तहत ज्वाइंट स्टेट पीसीएस का कोई भी सदस्य भारत के राष्ट्रपति को लिखित में अपना इस्तीफा दे सकता है। यहाँ राष्ट्रपति ही सब कुछ कर रहा है। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा संदर्भ दिए जाने के बाद राष्ट्रपति को आयोग के अध्यक्ष या फिर किसी अन्य सदस्य को उसके कार्यकाल से निलंबित करने का अधिकार प्राप्त होता है। शक्तियों की बात करें तो अनुच्छेद 318 के अनुसार भारत के राष्ट्रपति को निम्नलिखित अधिकार प्राप्त होते हैं। आयोग के सदस्यों की संख्या और उनकी सेवा की शर्तें निर्धारित करने से संबंधित, सदस्यों की संख्या उनकी सेवा शर्तों के संबंध में प्रावधान करने से संबंधित। और रिपोर्ट की बात करें तो अनुच्छेद 323 के अनुसार ज्वाइंट पीसीएस के का यह कर्तव्य होगा कि वह उन राज्यों के राज्यपालों के समक्ष वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करें जिन्होंने मिलकर आयोग का गठन किया है। और प्रत्येक राज्य का राज्यपाल उन मामलों की व्याख्या करते हुए एक ज्ञापन प्रदान करने हेतु जिम्मेदार होता है जिसमें आयोग की सलाह को स्वीकार नहीं किया गया हो। आज स्वीकृति के कारण प्रत्येक राज्य के विधानमंडल के समक्ष रखे जाते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे ये कहानी है आपकी स्टेट पीसीएस, यूपीएससी और आप देखिए ज्वाइंट यानी कि संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग की। अगर आपकी परीक्षा में इनसे क्वेश्चंस आएंगे तो आप लोग मुझे लगता है कि बहुत बेहतर तरीके से इनका जवाब दे पाएंगे। अब आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो या किसी और टॉपिक के बारे में बात करनी हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं।